नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? I hope आप अच्छे होंगे। चलिए आज की इस वीडियो पर आप सभी का स्वागत है। तो प्यारे बच्चों, अगर आप नए हैं तो देखिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पूरी सिलेबस साथियों, पूरी तैयारी एकलव्य आवासीय विद्यालय हेतु आपको मिल जाए। आप अपने साथियों अच्छी प्रिपरेशन करिए। मानसिक योग्यता के देखिए जो पिछली वीडियो थे हमने ग्यारह से बारह क्वेश्चन देखे थे। आज के इस वीडियो में ट्वेंटी क्वेश्चन है, क्योंकि अगर आप एकलव्य आवासीय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं तो इसमें से जो कि फिफ्टी क्वेश्चन आने वाले हैं। तो फिफ्टी क्वेश्चन आते हैं तो क्यों ना हम इनका ही ज़्यादा वेटेज रहता है, तो हम इनकी प्रिपरेशन अच्छे से करना है हम सभी को। तो चलिए देखते हैं आज किस वीडियो पर ट्वेंटी क्वेश्चन लेके आए हैं। तो साथियों आप अच्छे से देखेंगे। चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में दिख रहा है। देखिए एक आदमी के पास फाइव सेब हैं, उनमें से दो सेब अपने दोस्त को दे देता है, उसके पास अब कितने सेब बचेंगे? तो बहुत नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं जो कि आपको बहुत आसान रहते हैं। तो अभी इसमें बहुत जी आसान है, बट क्या है फिर धीरे धीरे कठिन होते जाएंगे। चलिए तो आपको देखिए यहाँ पर फाइव में से अगर टू सेब दे देंगे तो कितना बचेगा, थ्री, जो कि ये ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन में दिख रहा है। यहाँ पर दिखा देखिए एक इक्वल टू फाइव है, वन बराबर क्या है फाइव, और टू इक्वल टू टेन है, थ्री इक्वल टू फिफ्टीन, तो फोर का क्या हो जाएगा यहाँ पर साथियों, यहाँ पर क्या है फाइव का जो कि टेबल चल रहा चल रहा है, तो फोर से हम फाइव कर देंगे तो ट्वेंटी आ जाएगा। तो ट्वेंटी हमारा कहाँ बी ऑप्शन जो कि आपकी स्क्रीन में दिख रहा है। तो चलिए इस टाइप से क्वेश्चन देखेंगे। यदि एक घड़ी में तीन बजकर दो घंटे तीन बज रहे हैं, एक घड़ी में तीन बज रहे हैं तो दो घंटे बाद घड़ी में क्या समय होगा? तो आप सभी को पता है अगर तीन बज रहे हैं तो दो घंटे बाद कितना फाइव बजेंगे, जो कि पाँच, बी ऑप्शन सही। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, का की बहन खा है, यदि खा की माता गा है तो का का गा से क्या संबंध है? चलिए तो देखिए संबंध वाले क्वेश्चन भी आते हैं क्योंकि क्वेश्चन का वेटेज रहता है फिफ्टी, फिफ्टी क्वेश्चन में आते हैं। ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं साथियों जो कि कुछ टफ रहते हैं, कुछ बहुत आसान। तो बहुत सभी प्रकार से हम देखेंगे कि क्वेश्चन कैसे आते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको बनना चाहिए का की बहन है खा, तो हम का बना लेते हैं और खा, तो ये दोनों क्या हैं, बहन बहन है, ठीक है ना। इस तरीके से यदि खा की माता गा है तो खा की माता है साथियों गा, तो ऊपर ये बना लेते हैं गा, तो का का गा से क्या संबंध है, तो का का, तो का का बताना हमारा गा से क्या संबंध है, गा से, ठीक है ना। तो चलिए तो क्या हो जाएगा, तो का संबंध गा से क्या हो जाएगा? गा से संबंध बताना साथियों, गा से, तो गा से क्या संबंध हो जाएगा? बेटी का। तो ठीक है ना, गा की क्या हो जाएगी? का बेटी। तो आपको बताना है यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ये संबंध वाले में क्वेश्चन क्या रहता है, को ऑप्शन तो ये भी हो सकता है कि सर माँ, लेकिन देखिए माँ क्यों नहीं होगी, आपको बताना है गा से संबंध बताना है, का का किसका बताना है, का का बताना है और गा से संबंध क्या है। तो गा से इसका संबंध क्या है, बेटी का है, है कि नहीं। तो हमें जो सेब रहते हैं उसी के पास में इस तरीके से उल्टा चलना रहता है। तो गा से का की तरफ चलते हैं, तो गा से क्या हो जाता है, का का बेटी का। तो सी ऑप्शन सही। इसके बाद नेक्स्ट क्या हो जाएगा, रमेश सुरेश से लंबा है। चलिए ठीक है, रमेश सुरेश से साथियों लंबा है, सुरेश छोटा है। और इसके बाद सुरेश महेश से लंबा है, सुरेश जो कि यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा महेश। तो यहाँ पर सबसे लंबा कौन है, तो जो सबसे बड़ा है तो हमारा रमेश है। रमेश भाई कहाँ, ए ऑप्शन, तो ये ऑप्शन हो जाता है रमेश। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि राम का जन्मदिन रविवार को था तो अगले वर्ष उसका जन्मदिन किस दिन को हो सकता है? तो किस दिन को हो सकता है ये पूछा, अगले दिन। देखिए रविवार को था तो अगले वर्ष उसका जन्मदिन क्या होगा, तो एक दिन क्या है साथियों घर बढ़ता है, तो क्या हो जाएगा सोमवार को, बी ऑप्शन। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वर्ग के चारों किनारे बराबर होते हैं, यदि एक वर्ग की एक किनारे की लंबाई पाँच मीटर है तो वर्ग का परिमाप क्या होगा। यहाँ पर लिखा है एक वर्ग के चारों किनारे बराबर होते हैं, किनारे मतलब क्या होते हैं साथियों, सभी भुजाएं। तो ये हमारा बन गया वर्ग। अब वर्ग के ये रहती हैं भुजा, इसको ए दे देते हैं, इसको बी सी डी। अब देख रहे हैं कि चारों भुजाएं क्या होती हैं बराबर, जी बराबर हो गए। तो यहाँ पर एक किनारे की लंबाई मतलब एक भुजा की पाँच मीटर है, तो सभी आपको क्या है परिमाप बताना है। तो वर्ग का परिमाप क्या होता है, चारों भुजाओं को हम जोड़ देते हैं तो वर्ग का परिमाप निकल जाता है पाँच पाँच, यहाँ पर फाइव फाइव, तो वह तो फोर गुणित साइड रहते हैं मतलब भुजा, तो फोर है और पाँच, तो आप मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी। तो हमारा बी ऑप्शन सही। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक गाड़ी साठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है तो दो घंटे में वह कितनी दूरी तय करेगी। देखिए सिक्सटीन किलोमीटर पर हावर मतलब यहाँ पर होता है किलोमीटर प्रति घंटे, एक घंटे में साथियों वो क्या कितने सिक्सटी साठ किलोमीटर चल रहा है।
एक घंटे में साठ किलोमीटर, तो दो घंटे में वह कितनी चलेगी, तो हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे सिक्सटी का, तो कितना हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी किलोमीटर। तो वन हंड्रेड ट्वेंटी ये ऑप्शन सही, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा प्यारे बच्चों। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्या है, यहाँ पर लिखा है देखिए ट्वेल्व एक्स वन फोर, तो यहाँ पर एक्स का मान क्या होगा, तो एक्स का मान ज्ञात करने के लिए आप वन हंड्रेड फोर्टी फोर में ट्वेल्व का भाग लगाएंगे, तो साथियों यह जी ट्वेल्व बार जाएगा, तो हमारा एक्स का मान ट्वेल्व आ जाएगा, जो कि बी ऑप्शन सही। तो चलिए देखिए इस तरीके से आते हैं क्वेश्चन। जब भी हम आपको क्या है वे होंगे फॉर्म फिलअप, तो फॉर्म भरने की जो डेट आएगी साथियों जानकारी देंगे, और इसके बाद फिर आपको टेस्ट होगा। तो टेस्ट साथियों आपको अच्छे से PDF के लिए आप क्या हमारे टेलीग्राम चैनल को या डिस्क्रिप्शन से आप ज्वाइन होकर के प्राप्त कर सकते हैं। तो वहाँ से फिर हंड्रेड परसेंट हंड्रेड नंबर का आपका टेस्ट होगा पूरा। तो प्रिपरेशन अच्छे से हमारे इसी चैनल से आप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर क्या लिखा है, आठ है, अगली संख्या क्या होगी, तो सीरीज वाला क्वेश्चन है जो कि हम पिछले वीडियो में भी किए थे। एट है, सिक्सटीन, ट्वेंटी फोर और यहाँ थर्टी टू है, मतलब यहाँ पर क्या आएगा आपको बताना है। तो देखिए एट का टेबल चल रहा है, तो यहाँ पर क्या जाएगा चालीस, आठ ऐड करेंगे तो चालीस जो कि फोर्टी सही। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यदि ट्रेन साठ लोग बैठे हैं, यदि ट्रेन में कितने साठ लोग बैठे हैं, यहाँ पर पंद्रह लोग उतर जाते हैं तो ट्रेन में कितने बचते हैं, तो बहुत आसान है, माइनस करेंगे तो कितना बचेगा साथियों यहाँ पर फोर्टी फाइव। सिक्सटी में यहाँ पर आपको करेंगे एक यहाँ पर कैरी फाइव और यहाँ पर फाइव फोर, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखते हैं। Three x plus five equal to twenty है, तो एक्स का मान क्या होगा, तो एक्स का मान क्या होगा कैसे सवाल करेंगे, अगर इस टाइप का आपके पेपर में सवाल आ जाएगा तो आप बताइए। तो three x plus five twenty जे, तो हमें एक्स का मान चाहिए, फाइव यहाँ जाके क्या हो जाएगा माइनस का, ट्वेंटी माइनस फाइव, तो ये कितना हो गया फिफ्टीन, तो यहाँ पर three x equal to fifteen. फिर साथ ही थ्री का यहाँ पर डिवाइड करेंगे, एक्स बराबर फिफ्टीन अपॉन थ्री, तो कितना आ जाएगा पाँच, एक्स का मान फाइव जो कि बी ऑप्शन सही। अब यहाँ पर लिखा है किस विकल्प से बाकी सभी भिन्न हैं, तो बाकी सभी भिन्न हैं किस विकल्प, देखिए कुत्ता, बिल्ली, चूहा, मछली। तो साथियों मछली से सभी क्या हैं भिन्न अलग हैं, तो मछली हमारा क्या हो जाएगा जल में रहता है और बाकी सभी जमीन पर।
एक किताब 120 पृष्ठ हैं, यदि हर दिन 20 पृष्ठ पढ़े जाते हैं तो पूरी किताब पढ़ने में कितने दिन लगेंगे? तो 120 पृष्ठ हैं, हर दिन कितने पढ़ते हैं साथियों? 20 पृष्ठ, तो कितने पूरी किताब पढ़ने में कितने दिन लगेंगे? तो हमें डिवाइड करना है, तो डिवाइड करेंगे वन जीरो, यहाँ पर कितना आ जाएगा? सिक्स, तो बी ऑप्शन सही। अब यहाँ पर देखिए फिर श्रृंखला का जो कि सेवन का टेबल चल रहा है, तो यहाँ पर आपको पता है ना सात चौदह बताना है, बताइए ट्वेंटी वन ट्वेंटी एट, यहाँ पर थर्टी फाइव आ जाएगा, क्योंकि सेवन इंटू जा फाइव थर्टी फाइव। यदि टू एक्स बराबर एट है तो two x equal to eight, तो एक्स का मान क्या हो जाएगा? एट बाई फोर, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? दो। तो इस सवाल को करने में क्या रहता है, आपको हल करना है। देखिए जब भी यहाँ पर two x equal to eight है तो एक्स का मान ज्ञात करने के लिए जी यहाँ पर क्या लग जाता है? भाग। तो हम कर लेते हैं दो एकम दो, दो चौके आठ, तो एक्स बराबर हमारा चार आ जाएगा, तो हमारा बी ऑप्शन सही। इसके बाद देखिए वन महीने में कितने सप्ताह होते हैं, एक मंथ में कितने सप्ताह होते हैं, लगभग यहाँ पर चार हो जाते हैं, क्योंकि देखिए अट्ठाईस से तीस या इकतीस दिन होते हैं, तो सात का पहाड़ एक बार होता है, सातवीं एक मंथ, तो सच्चों के अट्ठाईस, तो चार मंथ होते हैं। यहाँ पर लिखा है एक दर्जन में बारह वस्तुएं होती हैं तो तीन दर्जन में कितनी वस्तुएं होंगी, तो एक के बराबर बारह है तो तीन के बराबर हम क्या होगा, मल्टीप्लाई कर देंगे थर्टी सिक्स आ जाएगा, तो हमारा बी ऑप्शन सही। यहाँ पर देखिए अब दिशा से है, दिशा से भी एक पिछला वीडियो लिए थे, सूरज पूरब से उगता है, ठीक है ना। यदि रमेश पूर्व दिशा की ओर देख रहा है तो उसकी पीठ दिशा किस दिशा में होगी, उसकी पीठ जो होगी दोस्तों किस दिशा में होगी। जी हाँ, तो हम यहाँ बना लिए हैं। देखिए यहाँ पर क्या है, पूर्व है, इस दिशा में उत्तर, और यहाँ पर क्या रहता है पश्चिम, और यहाँ दक्षिण। अब देखिए रमेश है जो पूर्व दिशा में यहाँ रमेश खड़ा है जी, इस दिशा में, तो इसका पीठ किस दिशा में होगा, पश्चिम, तो जो कि हमारा क्या है ये ऑप्शन सही। अब लिखा है यहाँ पर देखिए एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, तो बहुत आसान है जो कि सिक्सटी मिनट होते हैं।
तो बच्चों देखिए आज की इस वीडियो पर हम ट्वेंटी क्वेश्चन किए जो जो कि बहुत आसान थे, सिंपल। तो इनमें क्वेश्चन साथियों सिंपल आते हैं, नवोदय विद्यालय से हटके क्वेश्चन रह, पेपर रहते हैं, ठीक है ना। एकलव्य विद्यालय चाहे ज्ञानोदय विद्यालय, इनमें आसान प्रश्न रहते हैं। इसी टाइप से आप हमारे और भी टेस्ट प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत।